हेलो दोस्तों दोस्तों विश्व किरकेट में रोहिच शर्मा को एक तूफानी बले बाज माना जाता है और लम्बे लम्बे छक्के और लंबी लंबी इनिंग्स खेलने के लिए रोहिच शर्मा जाने जाते है तीन दोहरे शतक लगाने वाले वंडे में रोहिश शर्मा भी इन तीन गेंद बाजों से खौफ खाते हैं आईए बताते हैं आपको उन तीन गेंद बाजों के बारे में हाल ही में अपना 33 जनम दिन मनाने वाले टीम इंडिया के स्टार बल्ले बाज रोहित शर्मा अपनी तूफानी बैटिंग से भले ही धुनिया भर की गेंदबाजों की नेंद उड़ाते हो लेकिन इस स्टार बलेबाज ने उन दो रिटायर्ड गेंदबाजों और एक वर्तमान गेंदबाज का नाम बताया है जिनका सामना करने में उन्हें सबसे आई रोहित शर्मा ने उन गेंदबाजों के नाम का खुलासा किया है जिने खेलने में उन्हें सबसे ज़्यादा मुश्किल आई रोहित ने स्टार स्पोर्ट्स के एक शो में बताया कि पहले गेंदबाज है ब्रेट ली क्योंकि उन्होंने मेर को 2007 के टाइम काफी परिशा 2007 के ऑस्टेलिया दोरे के दोरान पिछली रात को मुझे सोने नहीं दिया था क्योंकि मैं सोच रहा था कि उस गेंदबाज का सामना कैसे करूं जो 150 किलो मीटर प्रती घंटे की रफतार से गेंदबाजी करता है ब्रेट ली अपने चरम पर थे मैंने उन्हें करीब से देखा और नोटिस किया वे लगातार 150-150 किलो मीटर प्रती घंटे की रफतार से गेंदबाजी कर रहे थे मेरे जैसी युवा के लिए वैसी गती का सामना करने की बात से ही मेरी नीद उड़ गई थी रोहित ने कहा मेरे लिए दो ऐसे रिटायर गेंदबाज हैं जिनका मैं कभी सा खेलना किसी बुरे सपने से कम नहीं था ये सच है और वास्तविक ये सच ही है कि मैं इन दो गेंदबाजियों से काफी डरता हूँ वर्तमान में हैजल वूड का सामना नहीं करना चाहते रोहित शर्मा रोहित वर्तमान में किसी गेंदबाज का सामना नहीं करना चाहते वे ह वरतमान में अगर मैं टेस्स किरकेड में किसी का सामना नहीं करना चाहता हूँ तो वे है जॉश हेजलवूड क्योंकि वे अनुशासित हैं और उस लेंट से नहीं हटना चाहते हैं वे अपनी धीली गेंदे नहीं देते हैं मैंने इसे समझने के लिए उन्हें काफी देखा मैं एक बात बताना चाहता हूँ कि टेस्ट खेलने के लिए उस्टेलिया जाना पड़े तो मुझे जोश हेडलूल का सामना करने में बहुत कठनाई का सामना करना होगा